Hello student, welcome to GEOMETRY DEFENCE ACADEMY. आज हमारी हिंदी की सेवन्थ क्लास है और इससे पहले जो स्टूडेंट शकुंतला विद्यालय की परीक्षा देने के लिए जाएंगे उनके लिए बेस्ट ऑफ लक। इसकी परीक्षा होगी 12 अक्टूबर को और इसमें हिंदी आएगी 30 मार्क्स। ओके स्टूडेंट, चलिए अब क्लास स्टार्ट करते हैं। जो स्टूडेंट नए हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बाकी वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और बेल आइकन्स पे क्लिक करें। चलिए, आज का हमारा टॉपिक है संज्ञा यानी नाउन। ये प्रैक्टिस के क्वेश्चन थे, एक वन क्वेश्चन था ये, इसका सभी ने कर लिया होगा। देखिए इसका आंसर, लघुता शब्द में कौन सा प्रत्यय है? लघुता यानी कि प्रत्यय लास्ट का वर्ड होता है लघु घन ता, तो इसमें कौन सा प्रत्यय हो जाएगा? ता प्रत्यय। इसका ए ऑप्शन करेक्ट है। देखिए संज्ञा किसे कहते हैं? संज्ञा किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, प्राणी या भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। किसी भी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, प्राणी, भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। यानी कि संज्ञा मेरा नाम, आपका नाम, किसी का भी नाम, कोई भी वस्तु, हमारे आसपास की सभी वस्तुएं, ये सब क्या है? संज्ञा है। जैसे स्थान कोई भी जगह हो सकती है, प्राणी में जीव जंतु, और भाव जो हम महसूस कर सकते हैं यानी फील कर सकते हैं, ये सब संज्ञा है। जैसे राम, लड़का, आगरा, किताब, पंखा, खुशी, मोर, चिड़िया, ईमानदारी, बुराई, सहायता आदि, ये सब क्या है? यानी कि ये सब संज्ञा है। संज्ञा के कितने भेद होते हैं? संज्ञा के तीन भेद होते हैं। जो हमारी आधुनिक मान्यता है उसके अकॉर्डिंग है तीन, यानी कि आज की मान्यता आधुनिक। और जो प्राचीन है उसके अकॉर्डिंग है पांच, ठीक। यानी कि जो अब की मान्यता है उसके अकॉर्डिंग है तीन, और जो प्राचीन है पहले थी वे थे पांच। पांचों में यही है, पहले तीन है भेद, व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा और भाववाचक संज्ञा, तीन भेद। और समुदायवाचक संज्ञा, द्रव्यवाचक संज्ञा ये आएंगे जातिवाचक में।
ये किसमें आ जाएंगे? ये आ जाएंगे जातिवाचक में। देखिए व्यक्तिवाचक संज्ञा क्या होती है, किसे कहते हैं व्यक्तिवाचक? जो संज्ञा शब्द किसी विशेष व्यक्ति, वस्तु, स्थान या फिर उसी का मतलब वस्तु का उसी का ही बोध कराता है, वो क्या होता है? जातिवाचक संज्ञा। जैसे मोहन, विशेष नाम दे दिया मोहन, जापान दे दिया शहर की जापान है, पुस्तक दे दी, ये गंगा नदी दे दी, ये व्यक्तिवाचक संज्ञा है। अगर हमें जातिवाचक में करना है, जातिवाचक बनाने के लिए हमें यहाँ पे मोहन क्या है? लड़का। अगर मैंने यहाँ पे मोहन की जगह लड़का लिख दिया तो ये किसमें चले, चला जाएगा? जातिवाचक में। संपूर्ण जाति का बोध कराया जा रहा। व्यक्तिवाचक में मोहन, हमने शहर का है, यहाँ पे शहर देती मैं, तो ये क्या हो जाता? जातिवाचक में चला जाता। अब ये जापान हम एक ही का ही बोध करा रहे हैं। रामायण पुस्तक का नाम है कि ये रामायण है, ठीक है। गंगा, अगर गंगा की जगह नदी लिखते तो न, नदी किसमें चल जाता? जातिवाचक में। देखिए जातिवाचक संज्ञा, जिस शब्द से किसी एक जाति के प्राणियों, वस्तुओं और स्थानों का बोध होता है, मतलब कि उसी व्यक्ति का, मतलब कि ये देखो जैसे लड़का है, इसमें बहुत सारे लड़के आ जाएंगे। अगर हम यहाँ नाम दे देंगे, कोई भी नाम दे देंगे तो ये व्यक्तिवाचक संज्ञा हो जाएगा। आदमी है, आदमी तो कोई भी हो सकता है। अगर नाम दे देते हम आदमी का ये नाम है रमेश है, मान लिया रमेश है, तो ये व्यक्तिवाचक संज्ञा में चला गया। जातिवाचक में आदमी, यहाँ पे शहर, शहर का नाम आते ही ये व्यक्तिवाचक में चला जाएगा, व्यक्तिवाचक संज्ञा हो जाएगा ये। नदी है, नदी का नाम आते ही क्या चला जाएगा? व्यक्तिवाचक संज्ञा हो जाएगा ये। पर्वत, गाय, जैसे गाय है ये, अगर हमने इसमें गाय बहुत टाइप की होती है, बहुत तरह की गाय होती है, अगर दे दिया इसमें यहाँ पे देसी गाय दे दिया तो ये क्या हो गया? व्यक्तिवाचक संज्ञा, ठीक। अगर हमने गाय है कि गाय तो बहुत सारी हो सकती है, किसी भी टाइप की हो सकती है, तो ये जातिवाचक संज्ञा है। पता लग रहा किस तरीके से व्यक्तिवाचक संज्ञा को देख सकते हैं, जातिवाचक को, व्यक्तिवाचक को हम कैसे बदल सकते हैं। अब भाववाचक संज्ञा नंबर तीन, भाववाचक संज्ञा। जो संज्ञा शब्द किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान के गुण या दोष, ठीक, जो गुण या उसके दोष को हम क्या कर सकते हैं, भाव की अवस्था को जान सकते हैं, बता सकते हैं, वो क्या होगा? वो भाववाचक संज्ञा होगा। जैसे बुढ़ापा, भाव है बुढ़ापे में, यानी कि फील करना, बूढ़ा व्यक्ति, बूढ़ा व्यक्ति तो है लेकिन उसे क्या है, ये बुढ़ापा, मतलब भाववाचक संज्ञा बनाने के लिए बुढ़ापा। मिठास, मिठाई है, हाँ ये मिठाई है, लेकिन उसका भाव देखा, उसे भाववाचक में परिवर्तन करना हो तो क्या हो जाएगा, मिठास। ऐसे ही सजावट, सुंदरता, कुछ भी ले सकते हैं भाववाचक संज्ञा में। जो संज्ञा शब्द किसी व्यक्ति, वस्तु या स्थान, गुण दोष उसके, उसका उसमें गुण क्या है, दोष क्या है, उसके भाव की अवस्था को बताता है, तो वो क्या हो जाता है, भाववाचक संज्ञा। देखिए समुदायवाचक यानी कि जातिवाचक के अंदर आता है समुदायवाचक और द्रव्यवाचक। जिस संज्ञा शब्द से जो किसी एक ही जाति, एक ही जाति व्यक्तियों, वस्तुओं या स्थानों का बोध होता है, ठीक है, और समूह में, समूह भी होना चाहिए, समूह का बोध कराते हैं, तो वो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा समुदायवाचक संज्ञा। जैसे भीड़ है, भीड़ क्या है, समूह में बहुत सारी भीड़ होती है। सेना, सेना में भी एक नहीं रहता, बहुत सारी सेना होती है, तो ये कौन से वाचक संज्ञा है, समुदायवाचक संज्ञा है। परिवार, परिवार में भी एक सदस्य ज्यादा सदस्य रहते हैं, वो परिवार है, मतलब समूह में रहना। दल, बहुत सारे, कक्षा, कक्षा में बहुत सारे विद्यार्थी होते हैं, तो ये क्या है, ये बच्चों समुदायवाचक संज्ञा है। चलिए नेक्स्ट, द्रव्यवाचक। द्रव्यवाचक संज्ञा, जिन संज्ञा शब्दों से किसी द्रव्य, पदार्थ, धातु या फिर किसका बोध होता है, कोई भी ठोस पदार्थ भी ले सकते हैं, वो भी द्रव्यवाचक है, उसे क्या कहते हैं, द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे सोना धातु है, तेल द्रव्य पदार्थ, चावल, कोई भी मटेरियल ले सकते हैं, इसमें धातु पदार्थ है। गेहूं, दूध, घी, पानी, सब कुछ क्या है, द्रव्यवाचक। सीमेंट, लोहा, सब कुछ द्रव्यवाचक। इन सभी की जानकारी के लिए जैसे Sainik school, military school, Navodaya Vidyalaya, सभी की अधिक जानकारी के लिए आप हमारे इस कॉन्टैक्ट नंबर पे कॉल कर सकते हैं। देखिए भाववाचक संज्ञा को हम कितने प्रकार से बना सकते हैं। भाववाचक संज्ञा इनको हम पांच प्रकार से बना सकते हैं। जैसे फर्स्ट जातिवाचक संज्ञा से बना सकते हैं भाववाचक संज्ञा, दूसरा सर्वनाम से बना सकते हैं, तीसरा विशेषण से बना सकते हैं, और क्रिया से और अव्यय से। जातिवाचक, जो जातिवाचक मतलब जाति का बोध कराया जा रहा है उससे जातिवाचक संज्ञा, सर्वनाम से, इन पांच प्रकार से हम भाववाचक संज्ञा को बना सकते हैं। देखिए एग्जाम्पल में, जैसे जातिवाचक संज्ञा, मित्र जाति है, बच्चा, बूढ़ा, लड़का, भक्त, ये सब क्या है? जातिवाचक संज्ञा। और इससे ये क्या बना रखा हमने? ये है भाववाचक संज्ञा। जैसे मित्र का क्या हो जाएगा? मित्रता। भाववाचक संज्ञा में मित्र का क्या हो जाएगा? मित्रता हो जाएगा। बच्चा है, बचपन, यानी कि महसूस करना, मित्रता को महसूस करते हैं, फील कर सकते हैं। बच्चे का बचपन फील ही तो कर सकते हैं। बूढ़ा, बुढ़ापा, बूढ़े का क्या हो जाएगा? बुढ़ापा। लड़का, लड़के का लड़कपन। भक्त का, भक्त का भाववाचक संज्ञा क्या हो जाएगी? भक्त, वो भक्ति। देखिए स्वरनाम से ये सब क्या है? ये सब स्वरनाम शब्द है। पराया, अपना, आप, मम, अहम, तो इनसे हम क्या बना रहे हैं? भाववाचक संज्ञा बना रहे हैं इन सभी से। और भाववाचक संज्ञा पांच प्रकार से बनाई जाती है। देखिए पराया, पराया का क्या हो जाएगा? परायापन। अपना का अपनापन, यानी कि फील करना, महसूस करना, आप, अपना। मम का ममता। अहम, अहंकार, अहंकार में हो जाएगा। किससे बनाएंगे? और विशेषण शब्द से। विशेषण यानी कि विशेषता बताई जा रही। मीठा, वह फल बहुत मीठा है, तो इसमें क्या बताया जा रहा? विशेषता बताई जा रही, मीठा विशेषण शब्द है। मीठे का क्या हो जाएगा इसमें? भाववाचक संज्ञा में मिठास। कड़वा, यह फल बहुत कड़वा है, इसमें क्या बताई जा रही? विशेषता बताई जा रही, तो विशेषण शब्द है। विशेषण दुर्बल, वह दुर्बल है, वह पीला रंग का है, वह मोटा व्यक्ति है, तो मोटा क्या है उसमें? विशेषण है, क्योंकि उसकी विशेषता बताई जा रही। कोई भी व्यक्ति है, उसकी एक व्यक्ति बहुत मोटा है तो उसकी विशेषता बताई जा रही, वो विशेषण शब्द है। इसमें मीठा का क्या बन जाएगा? मिठास, मिठास हो जाएगा। कड़वे का कड़वाहट हो जाएगा। कोई भी शब्द ले सकते हैं। दुर्बल दुर्बलता भाववाचक में, पीला पीलापन, मोटा मोटापा, बहुत सारे वर्ड्स हैं जिससे हम भाववाचक संज्ञा बना सकते हैं। अब क्रिया, क्रिया का मतलब काम करना, लिखना, पढ़ना, दौड़ना, चलना, ये सब क्या है? ये क्रिया है। ये क्रिया सबसे, क्रिया से हम भाववाचक संज्ञा बना रहे हैं। लिखने का क्या हो जाएगा? लेख। लेना देना, लेन देन करना, लेन देन हो रहा। मिलना यानी कि मेल, लूटना लूट, और दौड़ना दौड़। ये भाववाचक संज्ञा इससे बनी, क्रिया से, क्रिया से भाववाचक इस तरीके से बनाई जाती है।
देखिए अव्यय शब्द, फिर अव्यय सबसे लास्ट पॉइंट है ये अव्यय शब्द। और अव्यय शब्द होते कैसे हैं? अव्यय शब्द वे होते हैं जिसमें ना तो कोई लिंग हो, ना काल हो और ना ही वचन हो। देखिए समीप, कोई भी इसमें लिंग है, काल नहीं है, ना ही वचन है, तो ये सब कैसे, ये शब्द है, ये अव्यय शब्द है। और अव्यय से हम भाववाचक बना रहे हैं। समीप का क्या हो जाएगा भाववाचक में? समीपता। निकट का निकटता हो जाएगा। भीतर, भीतर, भीतर का भीतरी हो जाएगा, भीतर है मिस्टेक टाइपिंग थोड़े से, भीतर का भीतरी, परस्पर पारस्परिक, नीचे निचला। ये शब्द अव्यय शब्द है। और अव्यय शब्द कैसे होते हैं? जिसमें ना कोई लिंग हो, वचन और ना ही काल हो। देखिए इससे इस टाइप के क्वेश्चन किस टाइप से आते हैं एग्जाम में, प्रीवियस एग्जाम में ऐसे आ चुके हैं, यही वाले क्वेश्चन हम करा रहे हैं। कक्षा शब्द हिंदी व्याकरण के, के अनुसार के भेद के किसमें आता है? व्यक्तिवाचक संज्ञा में आता है, जातिवाचक में आता है, भाववाचक में आता है या समुदायवाचक में आता है। जैसा हमने समुदाय का अभी पॉइंट करवाया, टॉपिक करवाया, उसमें क्या था, जो भी समूह में हो, जैसे दल, सेना, कक्षा, तो इसमें क्या आ जाएगा, ये कौन सी बात, ये हो जाएगा समुदायवाचक संज्ञा। कौन सी होगी बच्चों? समुदायवाचक संज्ञा। कौन सा शब्द भाववाचक संज्ञा है? भाववाचक का बता दिया, भाववाचक कैसा होता है? मीठा, मीठा, मिठाई, मीठा या फिर मिठास। भाववाचक जिससे फील करे, महसूस करे, मिठास। कौन सा होगा भाववाचक में? मिठास। और मीठा, मीठा इसका विशेषण है, ये मीठा शब्द विशेषण है क्योंकि उसकी विशेषता बताई जा रही, और भाववाचक में मिठास होगा। जातिवाचक संज्ञा का उदाहरण, जातिवाचक में क्या क्या आता है? जातिवाचक मतलब जातिवाचक में क्या आएगा, जो उसी का ही समूह का बताए कि राजा, मोहन, रामू, ये सब नाम दे दिए इन्होंने, ये है सारे व्यक्तिवाचक। और आम, आम तो बहुत टाइप के होते हैं, लेकिन संपूर्ण जाति का बोध करा रहा वो, बहुत सारे आम है, कोई भी हो सकता है। ये कौन सी हो गई? जातिवाचक संज्ञा है आम। कोमलता शब्द में संज्ञा है कोमलता, कोमलता में व्यक्तिवाचक है, जातिवाचक है, भाववाचक है, समुदायवाचक है। समुदाय भी नहीं हो सकता, व्यक्तिवाचक भी नहीं है और जातिवाचक भी नहीं, तो क्या हो जाएगा? कोमलता, यह भाववाचक है। कोमल का, कोमल शब्द का भाववाचक क्या हो जाएगा? कोमलता। ये आपका प्रैक्टिस का क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है।
और आपको बताना हमारी क्लास आपको कैसी लगी। कोई भी क्वेश्चन आप लेके आ सकते हैं हमारी क्लास में, कमेंट बॉक्स में दीजिए और नेक्स्ट क्लास में आपको पक्का कराई जाएगी वही वाला वर्ड। कोई भी देख सकते हैं कि उसके टॉपिक के अकॉर्डिंग भी और बिना टॉपिक के अकॉर्डिंग भी। Okay student, thank you.